Welcome to my YouTube channel. Good evening. कैसे हैं सब लोग? उम्मीद है कि सब लोग ठीक है, बढ़िया है। मेरा एक नया वीडियो में आप लोगों को बहुत बहुत welcome. तो चलिए आज देखते हैं हम एक बंगाली ट्रेडिशनल रेसिपी बना के आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। तो ये एक sweet recipe है। तो चलिए फर्स्ट देख लेते हैं इसको बनाने के लिए क्या क्या ज़रूरत है। तो मैं एक कटोरी का माप करके सब कुछ सामान लिया। तो देखिए एक कटोरी सूजी लिया जो बीच में है, वो कटोरी का माप करके मैंने सब कुछ सामान लिया। और एक केला की ज़रूरत है। केला दिखने में ऐसे ख़राब लग रहा है लेकिन केला बिल्कुल ख़राब नहीं है, एकदम परफेक्ट है ये रेसिपी के लिए। थोड़ा पक्का वाला केला ही ज़रूरत है। और एक कटोरी मैंने चावल का आटा लिया, थोड़ा ड्राई फ्रूट्स लिया, दूध लिया, एक कटोरी शक्कर लिया और दो कटोरी नारियल लिया और दो कटोरी मैदा लिया। नारियल मैंने थोड़ा ज़्यादा लिया, आप लोगों का पसंद नहीं है तो कम भी डाल सकते हैं, कोई बात नहीं। तो चलिए पहले ये जो केला लिया उसको छील लेंगे और उसको थोड़ा मेल्ट कर लेंगे। तो केला दिखने में देखिए ख़राब लग रहा है, लेकिन छीलने के बाद आप लोगों को पता चलेगा ये केला बिल्कुल ख़राब नहीं है, पूरा परफेक्ट है ये रेसिपी के लिए। तो अभी ये केला को मैं एक स्पून की मदद से पूरा मेल्ट कर लूँगी ऐसे। तो उसके बाद जो जो सामान मिलाना है आप लोगों को दिखाती हूँ। और जो मैंने ये दूध रखा वो दूध बिल्कुल गर्म नहीं है, मतलब गर्म करके मैं पूरा ठंडा कर लिया। एकदम रूम टेम्परेचर की है ये दूध, कोई गर्म दूध डालने की ज़रूरत नहीं है इसमें। तो देखिए केला को पूरा मेल्ट हो गया। अभी मैं इसमें सूजी डाल दूँगी। उसके बाद मैंने जो शक्कर रखा वो भी डाल दूँगी। मैं शक्कर थोड़ा कम रखा क्योंकि इसको बना के फिर मैं चाशनी में डालूँगी। आप लोग जैसे मिठास पसंद करते हैं उसी हिसाब से शक्कर को यूज़ करना। और देखिए एक कटोरी जो चावल का आटा रखा वो भी डाल दिया। अभी ये सामान पूरा अच्छा से मिला लेंगे। अगर आप लोगों के पास शक्कर डस्ट वाला है तो वो यूज़ करना, वो ज़्यादा बेहतर होगा। और मेरे पास डस्ट वाला शुगर नहीं था, इसीलिए मैंने ये नॉर्मल शुगर ही डाल दिया। और पहले डाला इसीलिए कि ताकि जल्दी जल्दी मेल्ट हो जाए ये। तो अभी ये मिला लिया। अभी मैं जो मैदा रखा वो डालूँगी। अगर आप लोग मैदा भी पसंद कम करते हो तो आटा, गेहूँ का आटा भी डाल सकते हो इसमें, उसमें भी अच्छा आता है, लेकिन मैदा से थोड़ा ज़्यादा अच्छा बनता है। और देखिए मैंने कोकोनट घिस के रखा था वो भी डाल दिया। आ, मैं थोड़ा ज़्यादा पसंद करती हूँ कोकोनट, इसीलिए थोड़ा ज़्यादा करके डाला। आप लोग कम पसंद करते हो तो कम डाल देना, कोई बात नहीं। और मनपसंद इसमें भर भर के आप लोग ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हो। मैं इसमें काजू और किशमिश डाला।
और अभी मैं थोड़ा थोड़ा करके दूध मिलाऊँगी और दूध मिला के जैसे कि बेसन का कुछ बैटर बनाते हैं पकौड़ा के लिए, ऐसे एक बैटर बनाऊँगी। और मेरा दो कप दूध लगा इसमें थोड़ा थोड़ा करके डाल रही हूँ। पहले ज़्यादा करके डाल दूँगी तो ये पूरा लम्स बन जाएगा और अच्छे से बैटर नहीं बन पाएगा, इसीलिए मैं थोड़ा थोड़ा करके डाल रही हूँ ताकि अच्छे से बन पाए। तो देखिए मेरा बैटर अभी तैयार हो रहा है। तो चलिए और एक कप दूध की ज़रूरत है तो ले लिया मैंने, वो भी इसमें डाल देंगे। और ये मैं बैटर बना के पूरा आधा घंटा तक इसको रेस्ट में रख देंगे ताकि जो सूजी है वो फूल जाए और बैटर पूरा सेट हो जाए। तो देखिए मेरा बैटर परफेक्ट हो गया, अभी मैं ढक के रख देते हैं। और एक कढ़ाई ले लिया, इसमें मैं चाशनी बनाऊँगी। बैटर बनाते वक्त जो कटोरी में मैंने सूजी लिया था, उसी कटोरी के हिसाब से मैंने दो कटोरी शक्कर डाला और दो कटोरी पानी डाल देंगे इसमें। और शक्कर को पानी के साथ अच्छे से मिला लेंगे। और देखिए उबाल आ गया, अभी मैं इसमें थोड़ा सा इलायची डाल दिया। और इसको ना एक तार, दो तार जैसे चाशनी की ज़रूरत नहीं है, कोई तार के हिसाब से चाशनी मैं नहीं बना रही हूँ, थोड़ा सा मेल्ट हो जाए और थोड़ा सा उबाल आ जाने के बाद ही मैं इसको उतार दिया। अभी देखिए मैं एक दूसरा कढ़ाई ले लिया, उसको थोड़ा गर्म कर लिया। पहले कढ़ाई को गर्म कर लेना है, कढ़ाई गर्म हो जाएगा उसके बाद मैंने इसमें रिफाइंड ऑयल डाल दिया। थोड़ा ज़्यादा करके ऑयल डाला, फिर ऑयल को गर्म हुआ क्या नहीं वो चेक करने के लिए थोड़ा सा बैटर डाल के देखा देखा कि हाँ ये मेरा हो गया परफेक्ट तैयार। अभी मैं इसमें बैटर डाल सकती हूँ, लेकिन बैटर डालने के वक्त गैस की फ्लेम एकदम कम रखना है ताकि ये ना जले। और एक बात आप लोगों को बताना मैंने भूल गया, अभी ये जो मैं बना रही हूँ इसको हम लोग बंगाली में मालपुआ बोलते हैं। आप लोग कहाँ कहाँ से देख रहे हैं और आप लोग इसको क्या नाम से बुलाते हैं वो भी मेरे को बताना ज़रूर। मैं बंगाली में इसको मालपुआ बोलते हैं तो आप लोगों को मालपुआ ही बोल रही हूँ। तो इसको ना एक बात ध्यान भी रखना है कि गैस का फ्लेम इसलिए कम रखना ताकि अंदर से भी अच्छे से पक जाए। और इसको मैं आज चाशनी में डाल के सर्व करूँगी। आप लोगों को चाशनी में डालना पसंद नहीं है तो आप ऐसे भी खा सकते हैं। और मालपुआ की ऊपर में दूध का मलाई डाल के भी सर्व कर सकते हैं, वो भी बहुत बढ़िया लगता है। तो चलिए एक एक करके मैं मालपुआ पूरा तैयार कर लिया। देखिए अभी चाशनी में डाल दिया, मैं थोड़ा सा ही चाशनी बनाया था, ज़्यादा नहीं बनाया। अभी मेरा पूरा मालपुआ एकदम परफेक्ट तैयार हो गया।
अभी मैं इसको ना थोड़ा सर्व कर दूँगी, ऐसे ऊपर में थोड़ा काजू घिस के डाल देती हूँ ताकि ये दिखने में अच्छा लगे और जो चीज़ दिखने में अच्छा लगता है वो खाने में भी बहुत मज़ा आते हैं।
आप लोग कोई भी फेस्टिवल में ये बना के घर वालों को खिला सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो मेरा पूरा कंप्लीट हो गया। आप लोगों को कैसा लगा एक कमेंट करके बताना, एक लाइक कर देना। अगर मेरा चैनल में नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे को सपोर्ट करना और हो सकता है तो एक शेयर कर देना। सब लोग सुस्त रहना, अच्छा रहना। फिर मिलते हैं कोई नया वीडियो के साथ। Tata, bye.